Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग यहाँ पे अपडेट लेंगे Bajaj Housing के बारे में। आईपीओ वगैरह सब आ चुका है, कंपनी लिस्ट हो चुकी है। अब फर्दर हम लोग को यहाँ पे देखना है क्या यहाँ पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए या जितना पैसा मिल रहा है उसको लेके निकलना चाहिए, और लॉन्ग टर्म का कंपनी का क्या प्लान है, किस पेस पे आप लोग रिटर्न कमा सकते हो, इसको भी एक बार को हम लोग को थोड़ा सा समझना होगा। देखो Bajaj Housing Finance, यहाँ पे अगर आप लोग कंपनी की साइज देखोगे तो 1,33,000 करोड़ की यहाँ पे कंपनी है, एक काफ़ी बड़ी जायंट यहाँ पे आपको नजर आएगी। अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि ऐसी कंपनीज बहुत ज़्यादा बड़े पेस से नहीं बढ़ती हैं, मतलब जिस पेस पे जैसा कि कुछ क्वेश्चंस आते हैं कि जैसे एक समय पे यहाँ पे एच डी एफ सी थी या एक समय पे जैसे यहाँ पे इन्फोसिस या विप्रो टाइप कंपनीज थी, यहाँ पे हमने आईपीओ का टाइम खरीद लिया और उसके बाद सिर्फ वो पंद्रह हज़ार रुपये उस ज़माने में जितना रुपये का भी आईपीओ आता हो उसको अगर आप सिर्फ छोड़ दिए होते लगा के तो आपका यहाँ पे पता नहीं कितने करोड़ बन गए होते और पता नहीं क्या-क्या डिफरेंट आपको तरह के यहाँ पे एक्सप्लेनेशंस मिलेंगे। बट एक चीज़ आपको यहाँ पे देखना होगा कि जब वो कंपनीज लिस्ट हुई थी तो कंपैरेटिवली उनकी मार्केट कैप सिर्फ थाउजेंड और हंड्रेड्स में थी। यहाँ पे इसकी कंपनी की मार्केट कैप देखोगे लिस्ट होते समय तो वो 1,33,000 करोड़ की है। तो ये डिफरेंस आपको समझना होगा। अगर ये कंपनी आज उस पेस पे बढ़ती है जिस पेस पे एक बार को Wipro, TCS, Infosys, HDFC, ICICI ये सारे कंपनीज बढ़े थे, तो एक तरह से समझ लो ये इंडिया को ही एक तरह से एक्वायर कर लेंगे सारा, मतलब कह सकते हो कि सबसे बड़ा एसेट ही इनके पास होगा पूरे इंडिया में, क्योंकि कंपैरेटिवली कंट्री की साइज भी आपको देखनी होती है और कंट्री की जीडीपी ग्रोथ भी देखनी होती है, उसी और उसके कॉन्टेक्स्ट में ही कोई कंपनी ग्रो कर सकती है। तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा देखना होगा। एक बड़ी कंपनी जो कि मार्केट में काफ़ी बड़ा साइज रखती है वो जीडीपी के नंबर्स के आसपास ग्रो करती है। But being an exception Bajaj Housing Finance, Bajaj जैसे कंपनी अगर जितना भी देखोगे बजाज फिनसर्व के अंदर जितने भी इनके आ, कह सकते हो सब्सिडरीज और जितने भी बच्चे थे सारे एक अच्छे पेस से यहाँ पे ग्रो किए हैं। बजाज फाइनेंस एक सबसे बड़ा एग्जांपल आपका। और सेम यहाँ पे भी अगर देखा जाए तो 30% से यहाँ पे कंपनी की सेल्स ग्रोथ हो रही है, काफ़ी अच्छे पेस पे ग्रो कर रही है। तो लॉन्ग टर्म में अगर हमसे पूछोगे तो काफ़ी अच्छा और काफ़ी बेहतरीन स्टॉक आपके लिए हो सकता है ये। बट अभी के हिसाब से जिस प्राइस पे लिस्टिंग हुई है वो हम कहेंगे कि थोड़ा सा ओवर वैल्यूड है। तो करंटली यहाँ पे शॉर्ट टर्म में हमें नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा कोई आपको रनअप मिलने वाला है, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी 77 के पी पे कंपनी ट्रेड कर रही है और ये ऐसी कंपनीज फाइनेंसिंग स्टॉक्स आपका 77 के पी पे ट्रेड नहीं कर पाता। अब आपको एग्जांपल के तौर पे हम कई सारे फाइनेंसिंग स्टॉक्स दिखाएं, जितनी प्रॉफिट ग्रोथ है उतनी ही वहाँ पे उनका यहाँ पे प्राइस ग्रोथ भी आपको देखने के लिए मिलेगा। तो मतलब कंपैरेटिवली ये स्टॉक्स बहुत ज़्यादा महंगे प्राइस पे ट्रेड नहीं कर पाते हैं। रीज़न यहाँ पे हम आपको पहले बता चुके हैं, लेवरेज वगैरह की दिक्कत हो सकती है, कभी भी यहाँ पे एनपीएस बढ़ सकते हैं, तो वो सारा रिस्क फैक्टर आपको देखना होगा। तो जब फाइनेंसिंग और बैंकिंग की हम लोग बात कर रहे होते हैं तो वहाँ पे रिस्क फैक्टर की वजह से थोड़ा सा प्राइस ग्रोथ जो है वो प्रॉफिट ग्रोथ से बहुत ज़्यादा स्ट्रे नहीं करती, बहुत ज़्यादा अलग नहीं जाती है। तो यहाँ पे आप लोग देखोगे जब भी आप लोग हाउसिंग फाइनेंस या फाइनेंसिंग कंपनी, बैंकिंग कंपनी देख रहे हो, ग्यारह बार ग्यारह की भी पीवी अगर पीबी देखा जाए प्राइस टू बुक तो उससे ज़्यादा क्रॉस नहीं करती है यहाँ पे। अभी फिलहाल इस कंपनी का देखोगे तो 13-14 का होगा, यहाँ पे अभी लिखा हुआ नहीं है।
अभी थोड़े दिन में आपको वो सारे नंबर्स मिल जाएंगे, लेकिन अराउंड देखा जाए तो इसी नंबर के आसपास है, तो वो नंबर सस्टेन नहीं करने वाला है। यहाँ से हमको लगता है थोड़ा सा यहाँ पे करेक्शन आपको प्राइस मिल, प्राइस के अंदर करेक्शन देखने के लिए मिल सकती है, या थोड़ा बहुत यहाँ पे साइडवेज मार्केट के अंदर भी जा सकती है। किसी भी तरह का मेजर अपसाइड यहाँ पे हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं अभी यहाँ पे। तो अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए सोच रहे हो और आने वाले मतलब एक साल की बात कर रहे हो, तो हमें लगता है कि एक साल तक यहाँ पे कोई खास रनअप देखने के लिए नहीं मिलेगा। और डिपेंड करता है रैली कब चालू होगी। रैली तभी चालू होगी जब एक बार को कंपनी की वैल्यूएशन करेक्ट हो जाएगी। वो फेज हो सकता है अगर मार्केट तेजी से यहाँ पे कंपनी को करेक्ट कर ले, मतलब तेजी से भी फॉल हो जाए, तो वो आपका मोमेंटम फिर से आप मतलब हो सकता है कि छः महीने में स्टार्ट हो जाए। बट अगर स्लोली गिरती है, धीमे धीमे अपने पेस पे जाती है, तो उस केस में यहाँ पे आपको हो सकता है टाइम लगे, साल भर से भी ज़्यादा लग सकता है कि फर्दर रनअप मिलने से पहले आपको। इसके अलावा चार्ट पे अगर देखा जाए तो चार्ट को कुछ खास देखने के लिए यहाँ पे है नहीं। यहाँ पे अभी फॉर्मेशन हुआ नहीं किसी भी तरह का पैटर्न का, बस वेगली कैंडल्स बनी हुई है यहाँ पे। अभी इस कैंडल की बात की जाए फॉर इंस्टेंस, तो यहाँ पे अगर देखोगे तो इसके नीचे ऑलरेडी क्लोजिंग दे चुकी है, मतलब प्रीवियस ग्रीन कैंडल के, तो मतलब एक तरह से कह सकते हो डाउन साइड यहाँ पे इसका रिफ्लेक्शन आपको देखने के लिए मिल रहा है। फर्दर अगर ये वाले लेवल्स भी ब्रेक करती है तो हो सकता है थोड़ा सा और डाउन साइड देखने के लिए मिले, बट अभी एग्जैक्टली कोई लेवल्स यहाँ पे हम ना आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं ना बताना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे किसी भी तरह का प्राइस पॉइंट आप लोगों को प्रीवियसली नहीं मिला जिस बेसिस पे हम यहाँ पे प्राइस एक्शन की बात कर पाएँ। अब इसके बाद यहाँ पे रेवेन्यू वगैरह देखोगे तो आप लोग देख सकते हो हिस्टोरिकली भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। 2020 से अगर 2024 की बात की जाए तो 2646 सीआर से यहाँ पे 7617 सीआर की यहाँ पे रेवेन्यू ग्रोथ देखने के लिए मिल रही है, मतलब ऑलमोस्ट 5000 करोड़ से यहाँ पे सेल्स की बढ़ोतरी देखने के लिए मिली है हम लोग को। यहाँ पे नीचे आएंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न अभी 88% प्रमोटर्स के पास ही है, एफ आई की होल्डिंग, डी आई की होल्डिंग अच्छी खासी है। अभी ये नंबर्स और बढ़ने वाले हैं, नंबर्स और बढ़ने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे ऐसे स्टॉक्स को एफ आई डी आई जाने वाले हैं नहीं, मतलब छोड़ेंगे हैं नहीं। ये लोग अपने पोर्टफोलियो में इतनी बड़ी कंपनी अगर 30% के हिसाब से ग्रो कर रही है तो वो ऐड करेंगे, तो इस बेसिस पे थोड़ा बहुत आपको प्रॉफिट देखने के लिए मिल सकता है। बट ऐसा नहीं है कि लार्जली अगर ये लोग बाइंग करेंगे तो स्टॉक आपका भागता चला जाएगा। एक करेक्ट वैल्यूएशन पे भी इनको बाय करना होता है, तो उस चीज़ का आप लोगों को थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। अभी फिलहाल इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाले नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना। Okay bye.